आपने सलाद बहुत तरीके का खाया होगा, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही हेल्दी है। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो आप इसको दो टाइम भी खा सकते हैं और इसको दो तीन तरीके से बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही अमेजिंग बनता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सौम्या, Somya's Kitchen में आपका स्वागत है। आज बना रहे हैं गेहूं का दलिया, वो भी सब्जियों के साथ। ये मैंने आधा कप गेहूं का दलिया लिया है, रोस्टेड दलिया है। रोस्टेड दलिए की रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। अब मैंने कढ़ाई रखी है और कढ़ाई में डाल देंगे दलिया। आप चाहें तो इसमें थो, पहले थोड़ा सा घी डाल करके उसमें थोड़ा सा जीरा डाल करके फिर दलिया को डालें तो छौंक वाला जो दलिया होता है ना वो बन जाएगा, छौंक वाला सलाद बन जाएगा। अब पानी डाल देंगे, डेढ़ से दो कप पानी डालेंगे। पानी में उबाल आने देंगे दलिया डालने के बाद में। और दलिया को एकदम उबालना है, सॉफ्ट करना है और पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आपको लगे कि पानी कम लग रहा है तो आप दो कप तक पानी डाल सकते हैं। मैंने डेढ़ कप पानी डाला है। आप देख सकते हैं पानी में उबाल आ गया है। अब दलिया को ढक देंगे, मतलब कढ़ाई को ढक देंगे और दलिया के सॉफ्ट होने तक दलिया को पका लेंगे। आप देख सकते हैं दलिया सॉफ्ट हो चुका है। ये देखिए पानी भी सूख गया है। तो इस तरीके से आप दलिया को पका लें। और अभी इस समय आपको लग रहा हो कि दलिया थोड़ा चिपका चिपका है, लेकिन दलिया ठंडा होने के बाद एकदम खिला खिला हो जाएगा। मैंने थोड़ा बड़े साइज़ वाला जो दलिया होता है ना वो यूज़ किया है, एकदम महीन वाला जो दलिया आता है वो यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो मल्टीग्रेन जो दलिया आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने गेहूँ वाला दलिया यूज़ किया है। और हाथ से दबाकर इसलिए इस तरीके से देख लें कि दलिया दब रहा है या नहीं, क्योंकि दलिया दबना चाहिए, कच्चा कच्चा नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो सलाद है उसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। अब दलिया को एकदम ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद इसमें सभी फल और सब्जियां डालेंगे। आप देख सकते हैं दलिया ठंडा हो गया और ये एकदम खिला खिला हो गया। ये इस तरीके से ही हो जाता है दलिया ठंडा होने के बाद में। अब दलिया को एक बॉल में डाल लेंगे या कढ़ाई में भी आप मिला सकते हैं सभी चीज़ों को। तो मैंने ये गाजर लिया है, महीन कटी हुई खीरा लिया है, टमाटर का पल्प निकाल दिया है, टमाटर को महीन महीन काट लिया है, धनिया लिया है, कॉर्न ली है, अमरूद आ रहे थे, अमरूद आ रहे हैं तो अमरूद लिया है महीन कटा हुआ, anar के दाने लिए हैं, हरी मिर्च ली है, चाट मसाला, नींबू और नमक। और इसमें आप अपने मनपसंद की सब्जियां डाल सकते हैं और भी जो सब्जी फल आपको पसंद हो वो भी डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो संतरे के पीसेस भी डाल सकते हैं थोड़े से कट करके। मैंने दलिया को बाउल में कर लिया। अब इसमें मिलाएंगे सबसे पहले नमक और चाट मसाला, तो जिससे कि जो दलिया है वो फीका फीका ना लगे। मैंने जो उबाला था, जब दलिया को उबाला था तभी नमक वगैरह कुछ भी नहीं डाला था। आप उस समय भी थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं पकाते समय। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे चाट मसाला को और मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे सभी सब्जियां।
सभी सब्जियों को बॉल में डाल देंगे। ये सब्जियां मैंने कोई वन टेबल स्पून है, कोई टू टेबल स्पून है, कोई थ्री टेबल स्पून है। आप अपने टेस्ट के अनुसार सब्जियों की क्वांटिटी अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और अगर हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो हरी मिर्च को ना डालें। बहुत ही टेस्टी सलाद बन करके तैयार होता है और आप इसको एक बाउल भर के खा लेंगे, फुल मील हो जाता है, मतलब पेट बहुत अच्छी तरीके से भर जाता है। बहुत ही टेस्टी सलाद बन करके तैयार हो गया है दलिया का। अब इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि सब्जियां डाली हैं, फल डाले हैं उसके हिसाब से, और थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। ये सभी चीज़ें आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और बहुत ही यमी दलिया का जो सलाद है वो बन कर के तैयार है। उपमा बोल सकते हैं आप इसको। सलाद सर्व करने के लिए तैयार है बिल्कुल। और आप जब सर्व करना हो तभी सभी चीज़ों को मिलाएं, नहीं तो जो सब्जियों का पानी होता है, मॉइस्चर होता है, वो सलाद को गीला कर देगा। इसलिए जब सर्व करना हो तभी सभी चीज़ों को मिलाएं, प्लेट में सर्व करेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के संग।